Hello everyone, we are going to start our next video, जिसमें मैं आज आपको octahedral वॉइड्स के बारे में बताऊंगी। प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको टेट्राहेड्रल वॉइड्स के बारे में बताया था। इन अवर टेट्राहेड्रल वॉइड आपने देखा होगा कि उसमें जो मैंने हमारी जो फर्स्ट लेयर थी और उस फर्स्ट लेयर के ऊपर जो सेकेंड लेयर हमने रखी थी, जो सेकेंड कंपोनेंट हमने वहाँ पे रखा था, वो कैसा था, वो उनके हम वॉइड्स में रख रहे थे। जो वॉइड्स क्या होता है, एम्प्टी स्पेस, जो आपको वहाँ खाली स्पेस दिखाई दे रहा है, उस वॉइड के ऊपर हमने वहाँ पर एक नेक्स्ट पार्टिकल रखा था। इन अ octahedral वॉइड जो पार्टिकल हम रख रहे हैं वो फर्स्ट ऑफ ऑल वॉइड के ऊपर तो रखा जाता है, बट वो उसे कुछ यूनिक तरीके से कवर करता है। यहाँ पे मैंने आपको एक बनाकर दिखाया है। तो जैसे कि आपको एक फिगर दिखाई दे रहा होगा, इस फिगर में जो ये नीचे की लेयर है, ये हमारी first layer. Okay, as we can show is a figure. यहाँ पे एक फिगर बना हुआ है जिसमें आपकी जो ये ब्लैक स्केच से बना हुआ है ये हमारी फर्स्ट लेयर है, और जो रेड स्केच से बनी हुई है वो हमारी सेकेंड लेयर है। सो अकॉर्डिंग टू मी यहाँ पर भी आपको कुछ क्लियर दिखाई तो दे नहीं रहा होगा। सो मैं एक फिर से एक फिगर बनाती हूँ जिसमें आपको थोड़ा सा क्लियर दिखाई दे। ओके, तो ये हमारी जो पार्टिकल्स मैंने आपको यहाँ बनाए हैं ये हमारी फर्स्ट लेयर के पार्टिकल हैं, और अब इन फर्स्ट लेयर के पार्टिकल्स के ऊपर मैं सेकेंड लेयर के पार्टिकल्स को एडजस्ट करती हूँ। Okay, now we can see that आपको यहाँ पर सेकेंड लेयर भी बहुत अच्छी तरीके से दिखाई दे रही होगी। ये एक टू डी स्ट्रक्चर है, वन डी स्ट्रक्चर जिसके अंदर आपको ओके, तो आपको जो सेकेंड लेयर है वो रेड स्केच पेन से मैंने बनाई है, जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रही होगी। सो, अब आपको फिर भी आप इमेजिन करिए कि जैसे मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको कैप्स के थ्रू दिखाया था कि क्या जो वॉइड है, अगर एक सेकेंड लेयर हम फर्स्ट लेयर के ऊपर रख देते हैं तो क्या वो वॉइड कम्प्लीटली फिल हो जाता है, कम्प्लीटली कवर हो जाता है। सो आपने उनमें देखा था कि नहीं, वॉइड कम्प्लीटली कवर नहीं होता है। सो ये अरेंजमेंट थोड़ा सा डिफरेंट है क्योंकि वो हमने वॉइड के ऊपर जस्ट रखा था, वॉइड के ऊपर ना रख के पार्टिकल्स के ऊपर रखा हुआ है। सो इनमें भी जो वो आपका वॉइड है वो कम्प्लीटली कवर नहीं होता। आपको भी यहाँ पर एक छोटी सी वाइट कलर की ओपनिंग दिखाई दे रही होगी, दिस ये ओपनिंग आपको यहाँ पे दिखाई दे रही होगी। तो ये जो गैप जनरेट हो रहा है, जो एम्प्टी स्पेस है, वो जो यहाँ पर एम्प्टी स्पेस बनता है उसे हम क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं octahedral वॉइड। क्या बोलते हैं इस एम्प्टी स्पेस को? Octahedral void. इसके प्रीवियस आपने अगर टेट्राहेड्रल वॉइड्स को देखा है, अगर नहीं देखा हो तो उसे देख लें, अदरवाइज उसमें आपने देखा था तो उसमें मैंने बताया था कि अगर हम उसको टेट्राहेड्रल कह रहे हैं तो उसे टेट्राहेड्रल कहने का कोई रीज़न होगा हमारे पास। एंड उसके भी पहले अगर आपने टू डी वाला स्ट्रक्चर देखा है तो टू डी स्ट्रक्चर में भी आपको ट्रायंगुलर वॉइड देखने को मिला था। सो वो क्यों था? बिकॉज, बिकॉज ऑफ शेप. हमें वहाँ एक ट्रायंगुलर मिला था तो हमने उसे ट्रायंगुलर वॉइड नाम दे दिया। इसके प्रीवियस आपने हेक्सागोनल का ही पार्ट वन देखा होगा तो उसमें टेट्राहेड्रल वॉइड मिल रहा था, राइट। वो इस कैसे हमने उस, हमने इसे क्यों टेट्राहेड्रल वॉइड बताया वो मैंने बताया है उसमें।
सो, अगर हम यहाँ पे इसे octahedral वॉइड्स कह रहे हैं तो ऑफकोर्स इसका यहाँ पे एक रीज़न होगा। सो let's see कि how can हम इसे यहाँ पर octahedral वॉइड क्यों कह रहे हैं, why we are saying it octahedral void. तो आपको यहाँ पर मैंने टू लेयर्स बनाई हैं। जो फर्स्ट लेयर है वो आपका ये वाला है जो नीचे की तरफ लेयर है, और ये लेयर है वो उसके ऊपर की तरफ अलाइन होती है, उसके ऊपर की तरफ लगी हुई होती है। ओके, सो अब जैसे कि मैंने आपको बताया इस स्ट्रक्चर में कि इस तरीके से कुछ हमें लेयर अगर हम ऊपर से देखते हैं तो हमें इस तरह की लेयर दिखाई देती है, और जो बीच का जो स्पेस है उसे हम क्या बोलते हैं, octahedral void. So so first हमें क्या करना है, अगर हम इन इस वाले लेयर के इस और इस वाले लेयर के पार्टिकल्स को अगर आपस में ज्वाइन करें तो हमें एक ट्रायंगुलर सा दिखाई देगा। Okay, let's join it. अगर मैं इसे ज्वाइन करती हूँ तो ये पीछे के दो पार्टिकल्स हैं और ये आगे वाले पार्टिकल से एक ट्रायंगुलर शेप में ज्वाइन हो जाता है। ओके, और जो नीचे वाला पार्टिकल होगा वो अपने आपस में पार्टिकल से ज्वाइन हो जाएगा, राइट। ओके, इस तरह से कुछ पार्टिकल्स ज्वाइन हो जाते हैं। सो आपको कुछ अलाइनमेंट दिखाई दे रहा है, ट्रायंगल सा बनता हुआ दिखाई दे रहा है। सो अगर आप इन तीन कैप्स, जैसे मैंने कल आपको दिखाया था कि इन कैप्स रखे थे उसको ऊपर से हमने वॉच किया था तो हमें एक ट्रायंगुलर दिखाई दे रहा था, है ना। तो वैसे ही हमें यहाँ पर भी एक ट्रायंगुलर वॉइड दिखाई देगा, ये ट्रायंगुलर वॉइड हमें यहाँ पर भी दिखाई दे रहा है। ओके, अब इन ट्रायंगुलर वॉइड्स को हम आपस में कनेक्ट करते हैं। ओके फाइन, एंड then इसके बाद जो इसका पॉइंटेड एरिया है, ये बीच का सेंटर, उसे हम यहाँ और इसे यहाँ पर, एंड सेम है और एक ये। ओके, सो एक ऐसा स्ट्रक्चर, एक ऑक्टाहेड्रॉन आपको दिखाई देता हुआ मिलेगा। अगर यही सेम स्ट्रक्चर को मैं अलग से बनाऊं तो वो आपको कुछ इस तरीके का दिखाई देगा। ओके, सो कुछ ऐसा स्ट्रक्चर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। सो ये जो स्ट्रक्चर यहाँ पर बना हुआ है इसे हम क्या बोलते हैं, ऑक्टाहेड्रॉन, ऑक्टाहेड्रॉन। एंड यही सेम स्ट्रक्चर आपको कहाँ पे देखने को मिल रहा है, बिटवीन the voids. इस वॉइड्स के दो लेयर हैं, इन वॉइड्स के बीच में आपको एक स्पेस, एम्प्टी स्पेस जो कुछ इस तरीके से दिखाई देता है आपको देखने को मिलता है। इसीलिए हम इसे क्या बोलते हैं, octahedral वॉइड्स। ओके, सो आपको समझ में आया होगा कि octahedral void and tetrahedral voids बनते कैसे हैं। इन एग्जाम में मे बी इसकी लोकेशन पूछी नहीं जाती, ये पूछा नहीं जाता है कि ये किस तरह से जनरेट होंगे, कैसा क्या वॉइड इनके ऊपर लगेगा, बट ऑफकोर्स ये ज़रूर पूछा जाता है कि किसमें कितने Octahedral void या टेट्राहेड्रल वॉइड प्रेजेंट हैं। सो आपको पता होना चाहिए कि octahedral void and tetrahedral voids क्या होते हैं। वन मोर थिंग आपके एनसीईआरटी बुक में गिवन है ये कि अगर ऐसे वॉइड्स हैं जिनके अंदर आपको two types of void present मिलता है, आपको एक ऐसा स्फेयर मिले, एक ऐसी सॉलिड मिलता है जिसमें two types of void present हो, आपके टेट्राहेड्रल वॉइड और octahedral वॉइड दोनों ही प्रेजेंट हो। सो अगर number of number of close packed sphere close packed sphere कितने हों उसमें अगर एन, फॉर एग्जांपल अगर वहाँ पर टोटल क्लोज पैक्ड स्फेयर कितने हों, एन होते हैं। So number of octahedral void, number of octahedral void also N. So जितने पैक्ड स्फेयर आपको उसमें दिखाई देंगे, जितने सर्कल्स आपको उसमें पार्टिकल्स आपको दिखाई देते हैं, उतने ही हमारे क्या होते हैं, octahedral वॉइड होते हैं। बट जो हमारे टेट्राहेड्रल वॉइड्स हैं वो ऑलवेज टू एन होते हैं। कितने, कैसे होते हैं, टू एन होते हैं, वो जस्ट आपको डबल मिलेंगे इनमें जो भी हमारे पार्टिकल्स यहाँ पर फॉर्म होता है। सो, आज मैंने आपको बहुत छोटा सा एक टॉपिक कवर किया जो कि कल वो रह गया था, तो मैंने उसको दोबारा से इसे बनाया। Close packed from three D three D close packing आपने देखी है किससे, by the two D hexagonal close packing से। मेनली आपको यहाँ पे octahedral वॉइड्स को चेक करना था कि वो फॉर्म कैसे होते हैं, आपको पता चला होगा कि वो किस तरीके से बनते हैं। If you have any problem then आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, या फिर मुझे मैसेज भी कर सकते हैं कि कैसे आपको, आपको इसमें क्या प्रॉब्लम है। Fine, so let's bind up this video and next I will start with the third layer. अगर इसी लेयर के ऊपर जो हमारी दो लेयर्स हैं इसी के ऊपर हम तीसरी लेयर भी एडजस्ट करते हैं, सो वो किस तरीके का अरेंजमेंट बन के यहाँ पर आता है। Okay, thank you.